Waver का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Waver का इस्तेमाल noun और verb दोनों तरीके से किया जा सकता है। noun के रूप में Waver का अर्थ होता है हिचकिचाहट या फड़फड़ाहट। verb के रूप में Waver का अर्थ होता है लहराना, झिझकना, डगमगाना, लड़खड़ाना, डगडगाना, हिचकिचाना, डटकर न रहना, दुविधा में होना, अस्थिर होना या अनिश्चय में होना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हम इस स्थिति में कभी नहीं डगमगाएंगे तो आप कहेंगे we will never waver in this position, we will never waver in this position. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे उसके समर्थन में पीछे नहीं हटे तो आप कहेंगे they did not waver in their support for him, they did not waver in their support for him.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।